हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय पर्यावरण अध्ययन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी वर्कशीट वीक नंबर थ्री के लिए है, जिसका टॉपिक है अध्याय थ्री, पानी रे पानी। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों, शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, हमें अपने दैनिक जीवन में पानी की आवश्यकता होती है। नीचे दिए गए चित्रों के आधार पर सही शब्द चुनकर लिखें। शब्द हैं बच्चों, खाना बनाना, कपड़े धोना, नहाना, बागवानी, पीने के लिए सफाई। तो हमें पानी की किस किस में आवश्यकता होती है? पीने के लिए। यहाँ पर पानी का क्या यूज़ हो रहा है? बागवानी के लिए। यहाँ पर पानी का यूज़ है चित्र में खाना बनाने में। और पानी का यूज़ किसमें होता है? नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए और सफाई के लिए। अब है क्वेश्चन टू, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों को भरिए। पानी का स्रोत है नदी या फिर पानी से भरी बाल्टी, तो पानी का स्रोत है नदी। फ्रिज से बाहर रखने पर बर्फ में बदल जाती है, भाप में या पानी में? तो पानी में बदल जाती है। सब्जी धोने के बाद बचे हुए पानी को चाहिए पौधों में डाल देना चाहिए या नाली में डाल देना चाहिए? तो पौधों में डाल देना चाहिए। पानी गर्म करने पर में बदल जाता है, भाप में या बर्फ में? तो गर्म करने पर भाप में बदल जाता है। नेक्स्ट है, दिल्ली नदी के किनारे स्थित है, नर्मदा या यमुना? तो दिल्ली यमुना नदी के किनारे स्थित है। अब है बच्चों, इन कामों को करने के लिए आपको कितना पानी चाहिए? मग भर पानी चाहिए या बाल्टी भर पानी? काम है कपड़े धोने के लिए बाल्टी भर पानी चाहिए, दांत साफ करने के लिए मग भर पानी चाहिए, नहाने के लिए बाल्टी भर पानी चाहिए, आटा गूंदने के लिए मग भर पानी चाहिए और पीने के लिए मग भर पानी चाहिए। अब है बच्चों क्वेश्चन फोर, बॉक्स में कुछ जल स्रोत दिए हुए हैं, उन्हें तालिका में उचित स्थान पर लिखें। झील, नल, नदी, नहर, कुआं, झरना, टांका, सागर। मानव निर्मित जल स्रोत हैं नल, कुआं और टांका। प्राकृतिक जल स्रोत हैं झील, नदी, नहर, झरना, सागर। अब है बच्चों, घर पर पानी की बचत के बारे में परिवार के सदस्यों से चर्चा कीजिए और कोई तीन उपाय लिखिए। तो बच्चों, ज़रूरत के समय ही पानी का उपयोग करना चाहिए। सब्जियों को धोने के बाद पानी को पौधों में डालना चाहिए। टपकते नल को सही करना चाहिए। अभी बच्चों क्वेश्चन सिक्स, चित्रों के साथ सही मिलान करें। बच्चों ये क्या है? कुआं। ये है बच्चों झरना। समुद्र कहाँ पर है? ये बच्चों समुद्र है और ये है बच्चों नदी। अब है बच्चों क्वेश्चन सेवन, क्रियाकलाप। दिए गए चित्रों में रंग भरिए। तो बच्चों यहाँ पर बाल्टी का चित्र है और यहाँ पर ये मटका है, पानी का बर्तन है, तो इसमें आप सुंदर से रंग भरेंगे। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.